नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का HPEXAMAFFAIRS में। आप सभी को पता है HPPSC अब आगे जितने भी क्लास थ्री के एग्जाम्स लेगा उनमें दो पेपर होने वाले हैं। Paper-1 जो है क्वालिफाइंग है और पेपर टू से जो है आपकी मेरिट बनेगी। तो हाल फिलहाल में ही अपने न्यू पैटर्न में जो है HPPSC ने एक एग्जाम कंडक्ट किया था जिसका नाम है वेटनरी ऑफिसर। तो उसमें जो है Paper-1 भी हुआ और पेपर टू भी हुआ। तो Paper-1 जो वो एग्जाम हुआ आज हम डिस्कस करने वाले हैं। ये क्वेश्चन पेपर की जो पीडीएफ है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, पहले इसे डाउनलोड करना, खुद जो है क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना, उसके बाद जो है वीडियो को देखना। वीडियो में तो मैं आपके साथ सारे आंसर डिस्कस करने वाला हूँ। तो आगे आपके जो है पीजीटी के एग्जाम होने वाले हैं, assistant mining inspector, mining inspector, ऐसे कई सारे एग्जाम जो है HPPSC कंडक्ट करेगा। तो उनमें जो है Paper-1 भी होगा, पेपर टू भी होगा। Paper-1 तो आपको क्वालिफाई करना है, तो एक बार लेवल पता होना चाहिए कि किस लेवल के जो है क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। और मेरे अकॉर्डिंग जो ये एग्जाम हुआ है बहुत ही ज़्यादा टफ हुआ था। कुछ बच्चों से तो Paper-1 ही क्वालिफाई नहीं होगा, पेपर टू तो आगे की बात है। तो एक बार आपको ज़रूर इस वीडियो को देखना चाहिए, लास्ट तक देखना। सारे क्वेश्चन जो है हम आज डिस्कस करने वाले हैं। और इस क्वेश्चन पेपर की पीडीएफ कहाँ है, डिस्क्रिप्शन में मैंने डाल दिया, डाउनलोड करके अटेम्प्ट पहले खुद जरूर करना, फिर वीडियो को देखना। अब देखिए हिमाचल जीके के कितने पंद्रह क्वेश्चन पूछे जाएंगे। टोटल कितने, टोटल जो है पचास क्वेश्चन आएंगे। एक क्वेश्चन दो नंबर का है, नेगेटिव मार्किंग भी है, एक घंटे का टाइम मिलेगा, ये सब चीज़ें आपको पता है। तो पंद्रह क्वेश्चन हिमाचल जीके के देखते हैं कैसे आ रहे हैं। Consider the following about district Mandi of Himachal Pradesh. तो हिमाचल प्रदेश के मंडी जिले के बारे में निम्नलिखित पर विचार करें, यानी मंडी डिस्ट्रिक्ट के बारे में चार स्टेटमेंट्स यहाँ दे रखी है, आपको बतानी है कौन सी इनमें से सही स्टेटमेंट है। चलिए स्टेटमेंट्स को पढ़ लेते हैं। The Uhl is the tributary of the Sutlej river. जो ऊल है वो सतलुज की सहायक नदी है। फिर बोल रहा है the Luni is the tributary of Beas, Luni जो है ब्यास की सहायक नदी है। थर्ड बोल रहा है the Ramoli is the tributary of Beas is on latter's left bank here. तो रमोली ब्यास की एक सहायक नदी है जो ब्यास के बाएं किनारे पर है। फोर्थ बोल रहा है the Prashar lake is in north east direction of Mandi town. तो स्टेटमेंट देखिए, पहला देखिए ऊल तो हमें पता है ब्यास की सहायक नदी है, तो पहली स्टेटमेंट तो सीधा जो है गलत हो गई। सेकंड जो है यहाँ पर सही स्टेटमेंट है, लूनी जो है वो ब्यास की सहायक नदी है। अब थर्ड और फोर्थ स्टेटमेंट दे रखी है, ये काफी डीप में जाके पूछा है, काफी डिफिकल्ट पूछा है कि रमोली जो है ब्यास की सहायक नदी जो उसके बाएं किनारे पे है। प्राशर इतना तो हमें पता है कि मंडी डिस्ट्रिक्ट में है, मगर डायरेक्शन पूछ लिए कि प्राशर कौन सी डायरेक्शन में है मंडी डिस्ट्रिक्ट के, तो मंडी टाउन के नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में। तो ये वाली जो स्टेटमेंट है ये भी जो है ठीक है। तो सेकंड और फोर्थ ठीक है, मगर क्वेश्चन का लेवल आप देख सकते हैं काफी अच्छे लेवल के जो है क्वेश्चन पूछे गए हैं। यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा, सेकंड एंड फोर्थ इसका राइट आंसर है। चलिए सेकंड भी देख लेते हैं। Which of the following pass located between Chamba and Pangi in Himachal Pradesh. तो निम्न से कौन सा दर्रा हिमाचल प्रदेश में चंबा और पांगी के बीच स्थित है? तो चंबा को पांगी से कौन सा पास जोड़ता है, सिंपली यही पूछा गया है, साच पास, दुलची पास, पादरी पास या चौरी पास। तो राइट आंसर क्या है, इजी क्वेश्चन है, साच पास। साच पास हो गया, द्राटी पास हो गया, ये चंबा को पांगी से जोड़ते हैं। दुलची पास क्या करता है, ये मंडी को कुल्लू से जोड़ता है। पादरी पास है, चंबा को जम्मू से जोड़ता है, जम्मू के भद्रवाह से। चौरी पास जो है चंबा को कांगड़ा से जोड़ता है। तो ये राइट आंसर क्या है, चंबा और पांगी के बीच में कौन सा पास है, वो है सास, साच पास। फोर्थ का राइट आंसर ऑप्शन ए है, ठीक है। सेकंड का राइट आंसर ऑप्शन ए है। चलिए थर्ड देखते हैं, in which of the following censuses the women per 1000 males were the largest in Hamirpur district of Himachal Pradesh. तो निम्न से किस जनगणना में हिमाचल प्रदेश के हमीरपुर जिले में प्रति हजार पुरुषों पर महिला सबसे अधिक थी? तो सिंपली सेक्स रेशियो जो है पूछा जा रहा है कौन से ईयर में हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट का सबसे ज्यादा था। आप सभी को पता है कि हमीरपुर का जो सेक्स रेशियो है सबसे ज्यादा है हिमाचल प्रदेश में। 2011 में लास्ट टाइम जनगणना यानी सेंसस हुए थे, हर 10 साल में होते हैं, तो 2011 में जो थी वो 1095 थी सेक्स रेशियो हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट का। 2001 में भी हुआ, जैसे कि हर 10 साल में हो रहा था, 2001 में क्या था 1099 जो था सेक्स रेशियो था हमीरपुर का। तो वैसे यहाँ पर ईयर्स they रखे हैं आपको 2011, 1991, 1981, 2001 कब जो था सबसे ज़्यादा सेक्स रेशियो था हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट का। तो इसका राइट आंसर 1981 है। तो 1981 में जो हमीरपुर का सेक्स रेशियो था वो सबसे ज़्यादा था, बोल सकते हैं इंडिया में भी सबसे ज़्यादा था उस समय किसी डिस्ट्रिक्ट का। थर्ड का राइट आंसर ऑप्शन सी है। तो काफ़ी अच्छे लेवल के, अब जितने भी क्वेश्चन आपको मिलेंगे सारे ही डिफिकल्ट है। फोर्थ देखिए, which of the following is correct about Himachal Pradesh animal husbandry. तो यहाँ पर चार स्टेटमेंट दे रखी है एनिमल हस्बेंड्री के बारे में, आपको बतानी कौन सी इनमें से सही है। पहली पढ़ लेते हैं, as per the livestock census 2019 the state has 1.5% share of India total livestock. तो इंडिया का जो टोटल लाइव स्टॉक है उसका 1.5% शेयर किसके पास, हिमाचल प्रदेश के पास है। पहली स्टेटमेंट में ये बोल रहा है। सेकंड में बोल रहा है the livestock census 2019 refers to state share of 0.16% of total poultry of India. तो टोटल पोल्ट्री जो इंडिया की थी उसका 0.16% हिमाचल में है। थर्ड में बोल रहा है the percentage change of about 5% estimated in 2022-23 milk production in the state from 2021 to 22। Fourth कह रहा है Himachal Pradesh milk fed was registered in 1982। तो 1982 में नहीं बल्कि 1980 में जो है रजिस्टर हुई थी हिमाचल प्रदेश मिल्क फेड। तो फोर्थ तो होगा ही नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या है, इसका राइट आंसर सेकंड है। The livestock census 2019 refers to state share of 0.16% of total poultry of India. तो आप देख सकते हैं काफी ज्यादा जो है यहाँ पर डिफिकल्ट क्वेश्चन पूछे गए हैं। फिफ्थ देखिए, in which of the following year Himachal Pradesh spent less percentage of expenditure on research, scientific research and development of its GDP. तो कहना चाहता है जो हिमाचल प्रदेश है उसने अपनी जीडीपी का जो है सबसे कम परसेंट कौन से ईयर में खर्च किया था, कौन सी चीज़ पे, साइंटिफिक रिसर्च एंड डेवलपमेंट में। तो कौन से ईयर में खर्च किया था सबसे कम, 2020-21 में। तो आप देखिए कोई इजीली इस क्वेश्चन को कर सकता है, नहीं कर सकते। अच्छे से अच्छी तैयारी भी कर रहे हो तब भी जो है इस लेवल के क्वेश्चन नहीं कर पाओगे, तभी जो है पहला पेपर क्वालिफाइंग है, यहाँ पर आपकी मेरिट नहीं बनेगी। अगर पेपर टू में टाई होता है तब Paper-1 में आएंगे, मगर वैसे तो Paper-1 क्वालिफाइंग ही है। तो यहाँ पर आपको बस क्वालिफाई करना है, 35% जो है नंबर लेने हैं। ऐसा नहीं कि सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करके आओ, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग भी होगी। तो सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं कर रहे, जो जो लग रहे हैं कि हाँ मैं कर पा रहा हूँ पहले उनको देखना है कि हाँ मैं 50 में से मैंने मान लीजिए 15 क्वेश्चन कर लिए, तो मतलब 30 नंबर मेरे आ रहे हैं, तो 35% चाहिए, तो थोड़े मेरे को और करने की ज़रूरत है। तो ऐसे जो है थोड़ी स्ट्रेटेजी बनाना एग्जाम में, एक घंटे का ही टाइम मिलेगा आपको। सिक्स देखिए, which of the following is correct about the social welfare programme of Himachal Pradesh. तो हिमाचल प्रदेश के जो सोशल वेलफेयर प्रोग्राम चलाए जा रहे हैं उनके बारे में कौन सी चीज़ यहाँ पर सही है। The special ability relief allowance of 1100 per month is given to those who are 40 to 69% of special ability. तो स्पेशल डिसेबिलिटी टाइप है किसी को 40 से 69%, तो उन्हें हर महीने जो है 1100 रुपये दिए जा रहे हैं, इसमें ये कह रहा है। जो लेप्रोसी पेशेंट है उन्हें 69 ईयर्स तक के उनको जो है 1050 रुपये पर मंथ दिए जा रहे हैं। जो पेंशन है ट्रांसजेंडर को दी जा रही है जो 70 साल से अबव है, कितनी, 1400 रुपये पर मंथ। फोर्थ दे रखा है old age pension above 70 years of age is 1700 per month. तो ये वाली स्टेटमेंट आपकी ठीक है। आपके घर में कोई बूढ़े बुजुर्ग भी होंगे तो आप देखोगे अगर 70 साल से ऊपर है तो सरकार उन्हें मंथली कितने 1700 रुपये देती है। पहले 1500 दी, फिर अब बढ़ा के 1700 कर दिया, ठीक है। तो old age pension above 70 years of age is कितनी, 1700 पर मंथ। अभी भी मेरे अकॉर्डिंग 69 तक, 60 से 69 अगर कोई वुमेन है तो उसे 1500 रुपीज़ पर मंथ देते हैं। अब 70 साल से ऊपर निकल जाए तो 1700 रुपये जो है दिए जाते हैं। तो यहाँ पर जो आपका राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी। सेवन देखिए, which of the following place is match correctly with its district in Himachal Pradesh. अब देखिए यहाँ पर जो है आपको प्लेस बता रखे हैं। सिसु कहाँ है? सिसु किन्नौर में थोड़े है, लाहौल स्पीति में आप गए होंगे रोहतांग टनल से सिसु, तो वो कहाँ है? लाहौल स्पीति में है, किन्नौर में नहीं है। अब देखिए गलांग दे रखा है जो सोलन में बोल रहा है, यहाँ पर उहार दे रखा है मंडी में है, शरद जो है ये लाहौल स्पीति में। तो आपको बताना है कौन सा प्लेस जो है अपने डिस्ट्रिक्ट से सही मैच किया है। तो काफ़ी डिफिकल्ट क्वेश्चन है। ये जो गलांग है, ये गलांग विलेज कहाँ है? ये सोलन में है। तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। गलांग कहाँ है? ये सोलन डिस्ट्रिक्ट में ही है। बाकी जो है यहाँ पर सारे मिसमैच कर रखे हैं। पहला तो हमने ऐसे पकड़ लिया सिसु लाहौल स्पीति में या किन्नौर दिया था, तो ये तो हो ही नहीं सकता। तो सेवन्थ का राइट आंसर ऑप्शन बी है। चलिए एट देखते हैं, in which of the following year Himachal Pradesh had the largest number of gram panchayat. तो हिमाचल प्रदेश में सबसे ज्यादा ग्राम पंचायतों की संख्या कौन से वर्ष में थी? तो कौन से वर्ष में थी? देखिए 2000 से लेके 2001 बोला है, 2010 से 11, 2019 से 2020 या 2020 से 2021। तो एट्थ का राइट आंसर क्या है? एट्थ का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी, 2020 से 2021। तो कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे आप खुद देख सकते हैं कि सबसे ज्यादा ग्राम पंचायतों की संख्या कौन से ईयर में थी हिमाचल प्रदेश में, तो 2020 2021 में। नाइन देखिए, अब ये जो है आपका बजट इकोनॉमिक सर्वे, वहां से क्वेश्चन आया है, ठीक है। बजट और इकोनॉमिक सर्वे भी आपने पढ़ना है। अगर अलाइड का एग्जाम देने वाले हो, एच एस का, एन टी का, तो वहां तो आपको पता है बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। तो यहाँ देखिए Pukhebela where Himachal Pradesh largest solar plant is being setup is in district. तो ये शायद बजट में भी बताया गया था कि जो है हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा सोलर प्लांट लगाया जा रहा है। कितने पावर है उसकी? 32 मेगावाट, ठीक है, 32 मेगावाट पावर का जो है सोलर प्लांट लगाया जा रहा है पुखुबेला में। तो ये पूछ रहा है कौन से डिस्ट्रिक्ट में है, हमीरपुर में, कांगड़ा में, ऊना में या बिलासपुर में। तो नाइन्थ का राइट आंसर क्या है? नाइन्थ का जो राइट आंसर है ऊना। तो इस क्वेश्चन को कर सकते थे आप। ऊना में जो है पुखुबेला में जो है क्या लगाया जा रहा है, हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा जो है सोलर प्लांट लगाया जा रहा है। कितना? 32 मेगावाट उसकी जो है कैपेसिटी है। नाइन्थ का राइट आंसर ऑप्शन सी है। चलिए टेन देखते हैं। Consider the following about Masroor group temples in Kangra district of Himachal Pradesh and choose the correct. अब मसरूर रॉकेट टेम्पल है वो कहाँ पर है? कांगड़ा में है, सबको पता है। अब यहाँ पर आपको स्टेटमेंट दे रखी है, आपको बतानी कौन सी सही है। These temple were built by Raja Sansar Chand, तो संसार चंद ने उन टेम्पलों को बनाया था। It is a group of 15 temples presently.
These temple are built in Dravid design, none of the above. तो बताइए कौन सी स्टेटमेंट यहाँ पर सही है। तो टेंथ का राइट आंसर क्या है? It is a group of 15 temples presently. तो 15 मंदिरों का जो है समूह है जो मसरूर रॉक कट टेम्पल है। तो अगर आपने बुक में भी पढ़ा होगा इस टेम्पल के बारे में तो वहां पर भी एक लाइन दी होगी कि 15 मंदिरों का समूह है जो मसरूर रॉक कट टेम्पल है। इसे जो है एलोरा ऑफ हिमाचल प्रदेश भी बोलते हैं। अभी कौन से स्टाइल में, ये नगरा या शिखरा स्टाइल भी आपको देखने को मिलेगा बुक में, तो द्रविड़ स्टाइल में नहीं है, तो ये ऑप्शन गलत है। जो ये टेम्पल्स हैं बनाए किसने, इसका भी अभी मेन है नहीं, ऐसे माना जाता है कि जो पांडवास थे उन्होंने बनाया, मगर ऐसा कोई मतलब तथ्य नहीं कि हाँ इन्होंने ही किया है, ठीक है। तो कोई फाउंडर यानी कोई जिन्होंने इस्टेब्लिश किया है वो अभी पता नहीं है कि हाँ कौन है, ऐसा माना जाता है पांडवों ने बनाया, तो राजा संसार चंद नहीं होगा। तो टेंथ का राइट आंसर ऑप्शन बी है, ठीक है। पंद्रह टेम्पलों का जो है ये समूह है। नेक्स्ट देखते हैं eleventh, which one of the following assembly election in Himachal Pradesh witness the largest number of women contestant winners. तो हिमाचल प्रदेश में निम्न में से किस विधानसभा चुनाव में महिला उम्मीदवारों की संख्या सबसे अधिक थी? तो आपको बताना है कि वुमेन कंटेस्टेंट जो थे, जैसे विधानसभा इलेक्शन होते उसमें सबसे ज़्यादा जो विनर्स थे, यानी जो सबसे ज़्यादा largest number of women contestant winner थी यानी जीती थी, वो कौन सी जो है विधानसभा में थी, ठीक है, जो इलेक्शन हुए थे 2022 के, 2012 के, 2007 के, 2003 के। तो इलेवंथ का राइट आंसर क्या है? इलेवंथ का जो राइट आंसर है वो है 2007। तो 2007 में जो है सबसे ज़्यादा वुमेन कंटेस्टेंट जो थी वो कौन से असेंबली इलेक्शन, विधानसभा के जो इलेक्शन होते हैं उनमें जीती थी। तो इलेवंथ का राइट आंसर ऑप्शन सी है। चलिए ट्वेल्थ देखते हैं, which of the of the following is correct about Himachal Pradesh tourism in 2022-23। तो 2022-23 में जो हिमाचल प्रदेश का टूरिज्म है उसके बारे में सही क्या है? तो ये थोड़ा करंट अफेयर में भी रहा था कि state figures of the top ten tourist destination in the state. तो मैक्सिमम बच्चे यही करेंगे कि हाँ टॉप टेन में तो हिमाचल आता ही होगा, इतने सारे लोग जो है कुल्लू मनाली आते हैं, बाहर से जो है फॉरनर भी आते हैं। मगर जो एक न्यूज़ आर्टिकल आया था उसमें बोला था कि टॉप टेन जो टूरिस्ट डेस्टिनेशन है इंडिया की उसमें हिमाचल प्रदेश आता ही नहीं है, ठीक है। तो पहली स्टेटमेंट तो गलत होगी। तो यहाँ बोल रहा है कि आता है बल्कि नहीं आता, जो अभी एक न्यूज़ आर्टिकल आया था। फिर बोल रहा है the government of India sanction the Swadesh Darshan scheme for the state in 2015। अगले में कह रहा है 2016 में सैंक्शन करी, अगले में कह रहा है 2017 में। तो इसका राइट आंसर है जो स्वदेश दर्शन स्कीम है वो 2017 में जो है सैंक्शन की गई थी स्टेट के लिए। तो आप खुद देखिए कितने ज़्यादा जो है डिफिकल्ट क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। यहाँ पर जो है पासिंग मार्क्स लेना भी काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट हो सकता है आपके लिए। तो आप सभी के लिए हमने पूरा स्टडी मटेरियल बना रखा है Paper-1 का। आप इस नंबर पर WhatsApp कर सकते हो seven zero one eight one eight six five six one पे। पूरा स्टडी मटेरियल मिलेगा, बीस Mock Test मिलेंगे, प्रीवियस ईयर पेपर मिलेंगे, हिमाचल जी के एक साल का करंट अफेयर, हिंदी इंग्लिश, हर एक चीज़ जो है यहाँ पर कवर की गई है। और टू द पॉइंट यानी टू द एग्जाम, जैसा आपका एग्जाम आने वाला है उसके अकॉर्डिंग ही जो है चीज़ें बनाई गई है। तो बहुत अच्छा मटेरियल है, इस नंबर पर WhatsApp करके डिटेल आप ले सकते हैं। एक बार डिटेल ले लीजिए, बाकी लेना लेना आगे की बात है। थर्टीन देखिए, which one of the following town of Himachal Pradesh has been included in less than 3 lakh population category Swachh Vayu Survekshan report 2023।
तो कौन सा जो है हिमाचल प्रदेश का टाउन है जिसे जो है 3 लाख से कम पॉपुलेशन वाली कैटेगरी में जो है इंक्लूड किया गया है किसमें, स्वच्छ वायु सर्वेक्षण रिपोर्ट 2023 में। तो वो कौन था, परवानू था। तो परवानू को जो है इसमें जो है इंक्लूड किया गया है। 13 का राइट आंसर ऑप्शन बी है। 14 देखिए, the approved budget outlay for dairy development of Himachal Pradesh in 2022-23। तो देखिए अब बजट का क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि कितना जो है आउटले बजट में जो है अप्रूव किया गया था dairy development of Himachal Pradesh के लिए, डेयरी डेवलपमेंट के लिए। तो 2022-23 में, 23-24 में नहीं, 24 का तो चलो अभी बजट भी आ गया, तो इतना पहले का जो है क्वेश्चन पूछा जा रहा है, तो कैसे जो है बच्चे कर पाएंगे इसको। तो 14 का राइट आंसर क्या है, 14 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, 30.51 करोड़। तो ये इसका राइट आंसर है। तो देखिए बजट पूछा गया है डेयरी डेवलपमेंट के लिए 2022-23 में, 23-24 में नहीं, अब 24 का बजट भी आ गया, तो इतने पहले के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो अगर आपसे नहीं हो रहे तो इसका ये मतलब नहीं कि आप तैयारी नहीं कर रहे, क्वेश्चन ही काफ़ी ज़्यादा टफ पूछे गए हैं ताकि जो है आप ज़्यादा नंबर इन एग्जाम में यानी Paper-1 में नहीं ला पाओ, बस पासिंग ही ले पाओ। तो काफ़ी ज़्यादा टफ जो है पेपर में क्वेश्चन पूछे गए हैं, अच्छे से अच्छे लोग जो तैयारी कर रहे हैं वो भी इन क्वेश्चन को सही नहीं कर सकते। 15 देखिए, which one of the following pair of girls of Himachal Pradesh were members of Indian women kabaddi team in Asian Games in China in 2023। तो कह रहा है जो एशियन गेम्स हुए थे चाइना में 2023 में, उसमें इंडियन वुमेन कबड्डी टीम में थी, उनमें जो है हिमाचल की कौन से दो खिलाड़ी थे। तो बताइए कौन से दो खिलाड़ी थे, Sushma and Gauri Negi, Ritu Negi and Menaka Thakur, Sushma and Ritu Negi, Shyama Devi and Prem Lata. तो कौन है, रितु नेगी तो होगी, ठीक है, रितु नेगी तो है ही। रितु नेगी कहाँ है, यहाँ पर भी दे रखा है। रितु नेगी को आपको पता है अभी जो है अशोका जो सॉरी अर्जुन अवार्ड है वो भी दिया गया है, तो अर्जुन अवार्ड मिला उनको, रितु नेगी को। ये जो है इंडियन कबड्डी टीम की कैप्टन भी है, तो इनको जो है क्या मिला है, अर्जुन अवार्ड भी मिला है। तो ये तो कबड्डी की है ही, ठीक है। तो एक सुषमा है साथ में, ठीक है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। सुषमा एंड रितु नेगी ये हिमाचल प्रदेश की रहने वाली है, जिन्होंने इंडिया को रिप्रेजेंट कहाँ किया, चाइना में जो एशियन गेम्स हुए थे उसमें वुमेन कबड्डी में। तो 15 का right answer option C Sushma and Ritu Negi है। चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं। अब जो है यहाँ पर आपके इंडियन जीके और करंट अफेयर के क्वेश्चन है, ठीक है। इंडियन जीके और करंट अफेयर मिक्स है यहाँ पर। तो वो पहले कह रहे थे कि हाँ नेशनल इंटरनेशनल अफेयर्स है तो इंडियन जीके ही आएगा, तो मैंने तो पहले ही आपको बोला था कि इंडियन जीके भी आ सकता है, ठीक है, क्योंकि अगर इन्हें बोलना ही होता तो ये स्पेसिफाई करके बोलते करंट अफेयर को, मगर यहाँ पर जो है आपके 15 में से 6-7 जो है करंट अफेयर के क्वेश्चन है और बाकी इंडियन जीके के हैं। तो क्वेश्चन भी आप देख सकते हैं। 16 देखिए, which one of the following is correct about the state of Manipur. अब मणिपुर के बारे में इन चारों में से क्या स्टेटमेंट ठीक है। It is bound on the north by Assam, तो जो नॉर्थ है यानी जो मणिपुर है उसके नॉर्थ में असम आता है, नहीं, वहां पर नागालैंड आता है, तो पहली स्टेटमेंट गलत हो गई। सेकंड देखिए, it is bound on the east by upper Myanmar, हाँ तो ईस्ट में म्यांमार ही आता है, ये वाली स्टेटमेंट आपकी ठीक है। It is bound on the west by Mizoram, तो वेस्ट में असम आता है, मिजोरम नहीं आता है। It is bound on south by Nagaland, तो साउथ में उसके मिजोरम आता है। तो ये आपकी सारी स्टेटमेंट जो है यहाँ गलत है, ये वाली जो है आपकी यहाँ पर सही है। अगर मैप देखोगे आप उसमें आपको ज़्यादा चीज़ें ये क्लियर होगी। तो मणिपुर के जो ईस्ट में है म्यांमार आता है, तो 16 का राइट आंसर ऑप्शन बी है। 17 देखिए, which one of the following have its unique festival Thrissur Pooram.
तो ये फेस्टिवल जो है कहाँ का है? त्रिशूर पूरम, ठीक है। त्रिशूर पूरम ये जो फेस्टिवल है ये कहाँ सेलिब्रेट किया जाता है? तो काफ़ी टफ क्वेश्चन पूछा गया। सेवनटीन का राइट आंसर क्या है? क्या पता करंट अफेयर में आया होगा उस समय, यानी करंट अफेयर में चल रहा होगा तब ये जो है एग्जाम में पूछ लिया गया है। तो त्रिशूर पूरम जो है फेस्टिवल है कहाँ पर मनाया जाता है? सेवनटीन का राइट आंसर केरला। तो केरला में जो है ये मनाया जाता है त्रिशूर पूरम। सेवनटीन का राइट आंसर ऑप्शन ए है। एटीन देखिए, the jurisdiction of Calcutta High Court is over the state union territory of. तो जो कलकत्ता हाई कोर्ट है उसकी जुरिस्डिक्शन यानी कौन कौन से जो एरिया है, कौन कौन सी जो स्टेट है, यूनियन टेरिटरी है, वो उसके अंडर आती है, सिंपली ये पूछा जाता है। तो वेस्ट बंगाल जो है कलकत्ता हाई कोर्ट के अंडर आती ही है। वेस्ट बंगाल आपके सभी ऑप्शन में दे रखा है। अब देखिए यहाँ वेस्ट बंगाल और लक्षद्वीप दिया है। लक्षद्वीप किसकी जुरिस्डिक्शन में आता है? केरला हाई कोर्ट की जुरिस्डिक्शन में आता है। जो कलकत्ता हाई कोर्ट है उसकी जुरिस्डिक्शन में वेस्ट बंगाल एंड कौन सी यूनियन टेरिटरी आती है? अंडमान एंड निकोबार आती है। तो वेस्ट बंगाल एंड अंडमान निकोबार किसके अंडर आता है? कलकत्ता हाई कोर्ट की जुरिस्डिक्शन के अंडर आता है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। 19 देखिए, identify the correct location of Lhonak glacier lake. तो आपको बतानी है ये जो लोहनाक ग्लेशियर लेक है ये कौन सी स्टेट में है? सिक्किम में है, अरुणाचल प्रदेश में, उत्तराखंड में, नागालैंड में। तो 19 का राइट आंसर क्या? 19 का जो राइट आंसर है वो है सिक्किम। तो लोनाक ग्लेशियर लेक कहाँ है? ये सिक्किम में पड़ती है। 19 का राइट आंसर ऑप्शन ए है। 20 देखिए, which one of the following is correct about para Asian Games held in October 2023। तो पैरा एशियन गेम्स यानी ये आपका करंट अफेयर का क्वेश्चन है। पैरा एशियन गेम्स कहाँ हुए थे? चाइना में हुए थे, ठीक है, चाइना में हुए थे। तो आपको चार स्टेटमेंट दी है, आपको बताना है इनमें से कौन सी सही है। India rank was fourth in the medal tally, India won 32 gold medals, India won a total of 111 medals of gold, silver and bronze, India won 54 silver medals. तो यहाँ पर कौन सी स्टेटमेंट सही है? ये आपका न्यूज़ में भी रहा था। इंडिया ने जो है 111 मेडल जीते थे और जो इसकी सबसे ज़्यादा हाईएस्ट टैली है आज तक जो है एशियन पैरा गेम्स जो हुए थे इसमें इतने मेडल इंडिया ने नहीं जीते। तो कितने? 111 जीते थे टोटल, गोल्ड, सिल्वर और ब्रॉन्ज को मिला के। तो ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर है। तो देखिए पैरा एशियन गेम्स से जो है क्वेश्चन आया था और ये करंट अफेयर में हम इंक्लूड कर सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं 21, consider the following and choose the correct answer. अब ये भी आपका जो है थोड़ा करंट अफेयर से रिलेटेड है, जैसे captain doctor Geetika Chauhan has been appointed in Siachen glacier a woman director in December 2023। तो गीतिका चौहान नहीं, गीतिका इनका कॉल नाम था, यहाँ चौहान लिखा है, तो ये स्टेटमेंट आपकी गलत हो जाएगी। The Indian state of Mizoram came into being in 1987। हाँ, जो मिजोरम है उसे स्टेट कब बनाया गया था? 1987 में ही बनाया गया था। इंडिया में जो है 14 सेंसस 2011 में हुए थे, नहीं फिफ्टींथ हुए थे, जो 2011 वाले थे फिफ्टीन सेंसस थे। India accounts for 3.8% of world surface, 3.8 नहीं 2.4% है। तो यहाँ पर आपकी सारी स्टेटमेंट गलत है, बस बी सही है। The Indian state of Mizoram came into being in 1987, तो 1987 में जो है मिजोरम को स्टेट बनाया गया था। तो काफी टफ क्वेश्चन है। अब देखिए करंट अफेयर का अगला question, India's latest economic growth for 2023-24 has been projected by Moody's. तो जो मूडीज है इन्होंने इंडिया की जो ग्रोथ रेट है, इकोनॉमिक ग्रोथ रेट है वो बताई है, कितनी बताई है आपसे ये पूछी जा रही है, 6.2%, 5.6%, 5.8% या 6.7%। तो 22 का राइट आंसर क्या है? 22 का जो राइट आंसर है वो है 6.7%। तो 6.7% जो है प्रोजेक्टेड ग्रोथ रेट है इंडिया का, किसके अकॉर्डिंग? मूडीज के, ठीक है। ये मूडीज है हर साल जो है इकोनॉमिक ग्रोथ रेट बताते हैं हर एक कंट्री का, तो इंडिया के इन्होंने 6.7% जो है किया है कि इतना होगा। 23 देखिए, which one of the following amendments of the constitution prescribed reservation of one third seats for women in the Lok Sabha and the state legislative assembly. तो जो लोकसभा है या राज्य की विधानसभा है वहाँ पर जो वुमेन्स है उन्हें जो है वन थर्ड जो है सीट उनके लिए रिजर्व की जाएगी। तो कौन से अमेंडमेंट में इस चीज़ की बात है? तो वन ट्वेंटी फिफ्थ अमेंडमेंट में, वन ट्वेंटी सिक्स में, वन ट्वेंटी सेवन में या वन ट्वेंटी एट में। तो इसका राइट आंसर क्या है? इसका राइट आंसर है वन ट्वेंटी एट अमेंडमेंट 2023 में। तो ये आपका करंट अफेयर का क्वेश्चन है। ये करंट अफेयर में चला हुआ था कि वुमेन्स है जो है उन्हें रिजर्वेशन दी जाएगी, जो बीजेपी गवर्नमेंट है ये बिल लेके आई थी कि लोकसभा और जो स्टेट की लेजिस्लेटिव असेंबली है वहाँ वन थर्ड जो है रिजर्वेशन जो है वुमेन्स को दी जाएगी। तो ये आपका करंट अफेयर का क्वेश्चन है, शायद सितंबर 2023 के अराउंड जो है ये बिल लाया गया था। तो 2023 के जो है करंट अफेयर पूछे सितंबर के, एग्जाम ये आपका भी मार्च में हुआ है, तो आप देख सकते हैं लगभग छः सात महीने का जो है करंट अफेयर नॉर्मली एग्जाम में आता है, एक साल तक का भी आ जाता है, तो एक साल का पढ़ना पड़ता है। बाकी यहाँ पर देखिए सितंबर का पूछा गया है। नेक्स्ट देखते हैं और कौन से मंथ से जो है करंट अफेयर पूछे गए हैं। 24 देखिए, identify from the following the correct pair scientist who are awarded the Nobel prize for medicine. अब यहाँ नोबेल प्राइज का क्वेश्चन आया है, जो मेडिसिन की फील्ड है उसमें 2023 में किसको दिया गया है, यहाँ पर आपके ऑप्शन भी है। तो नोबेल प्राइज का जो है ये आपका अक्टूबर 2023 का जो है करंट अफेयर है। अक्टूबर में जो है नाम आए थे कि नोबेल प्राइज जो है मेडिसिन के लिए किसको दिया जा रहा है। तो इसका राइट आंसर क्या है, Drew Weissman and Katalin Kariko. तो ये ड्रू वाइजमैन है एंड कैटलिन कैरिको है, इनको क्या मिला है, नोबेल प्राइज मिला है फॉर मेडिसिन 2023 में। तो ये अक्टूबर 2023 का जो है करंट अफेयर का क्वेश्चन है। 24 का राइट आंसर ऑप्शन सी है। नेक्स्ट देखते हैं 25, of the following who won the US Open women single titles in 2023। तो ये भी आपका करंट अफेयर का क्वेश्चन है कि यूएस ओपन हुआ था जो वुमेन सिंगल टाइटल, तो ये 2023 में किसने जीता था? तो देखिए Coco Gauff, Aryna Sabalenka, Serena Williams या स्टेफी ग्राफ। तो 25 का राइट आंसर क्या है? 25 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, कोको गॉफ। तो कोको गॉफ है, इन्होंने US Open women single title जो है 2023 का जीता था। ये कब का है? ये भी सितंबर 2023 का करंट अफेयर का क्वेश्चन है। तो सितंबर 2023 में जो है इन्होंने जीता था US Open women's single title, ठीक है। टेनिस का होता है यूएस ओपन, तो उसमें जो है इन्होंने वुमेन्स कैटेगरी में जो वुमेन्स होते हैं उनमें जीता था कोको गॉफ ने। 25 का राइट आंसर ऑप्शन ए है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं 26, match the institute with the place of headquarter. तो यहाँ पर इंस्टीट्यूट दिया, आपको इन्हें हेडक्वार्टर से मिलाना है। जैसे यहाँ पर आईसीआर दे रखा है, इंडियन वेटनरी रिसर्च इंस्टीट्यूट। तो जो इंडियन वेटनरी रिसर्च इंस्टीट्यूट है ये कहाँ पर है? ये इज्जत नगर में है। इज्जत नगर कहाँ पड़ता है? ये यूपी में है, ठीक है। यूपी में इज्जत नगर है, वहाँ पर जो है इंडियन वेटनरी रिसर्च इंस्टीट्यूट है। फिर नेशनल क्या देखा है, नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड। जो नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड है ये कहाँ पर है? ये आनंद में है, ठीक है। आनंद कहाँ दे रखा है? ऑप्शन फाइव इसका राइट आंसर होगा। आनंद कहाँ है? गुजरात में। नेक्स्ट दे रखा है third, national dairy research institute, ये आपने पढ़ा होगा, नेशनल डेयरी रिसर्च इंस्टीट्यूट क्या है? ये करनाल में है। नेक्स्ट देखिए central sheep and wool research institute, ये कहाँ पर है? ये है अविका नगर। अविका नगर में जो है ये है, राजस्थान में पड़ता है अविका नगर, वहाँ पर क्या है, National Central Sheep and Wool Research Institute. तो यहाँ पर आपके जो है इंस्टीट्यूट दिए थे और हेडक्वार्टर से मिलाना है। नेक्स्ट देखते हैं 27, which of the following is correct. अब यहाँ पर चार स्टेटमेंट दे रखी है, आपको बतानी कौन सी करेक्ट है। Jacinda Ardern resigned from the office of Australian Prime Minister in 2020. The Commonwealth Games were held in Glasgow in 2022. World Athletics Day held every year on 12 October. Russia annexed Crimea in 2023. तो ये भी थोड़ा करंट अफेयर का क्वेश्चन है, इसमें राइट आंसर क्या है? World Athletics Day held every year on 12 October. तो 12 अक्टूबर को जो है वर्ल्ड एथलेटिक्स डे होता है। अब बोलने को तो करंट अफेयर का बोल सकते हैं, जैसे जेसिंडा अर्डर्न है 2020 में इन्होंने ऑस्ट्रेलियन प्राइम मिनिस्टर की जो है पद से वहाँ से जो है रिजाइन किया। कॉमनवेल्थ गेम्स है जो है 2022 ग्लासगो में हुए, वैसे तो एक गलत है मतलब थोड़ा बोल सकते हैं कि करंट अफेयर का ही ये मिलता जुलता क्वेश्चन है। 28 देखिए, Which one of the following nation has been elected by the UN General Assembly as a non-permanent member of Security Council for the next 2 years 2023-24? ये भी करंट अफेयर का है। तो जो यूएन जनरल असेंबली है उसने नॉन परमानेंट मेंबर के तौर पे सिक्योरिटी काउंसिल पे 2 साल के लिए किसको जो है नेशन को इलेक्ट किया है? न्यूजीलैंड को, माल्टा को, कोस्टारिका को, कंबोडिया को। इसका राइट आंसर माल्टा है। तो माल्टा को जो है यूएन जनरल असेंबली ने जो है इलेक्ट किया है as a non permanent member of Security Council for 2 years. 28 का राइट आंसर ऑप्शन बी है। 29 देखते हैं, which one of the following international environment agreement chronology correct. तो यहाँ पर देखिए Kyoto protocol, Montreal protocol, Rio convention, ये सब आपके दे रखे हैं। आपको सीक्वेंस बताना है कौन सा सीक्वेंस यहाँ पर सही है। तो इसका राइट आंसर क्या है? 29 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी, ठीक है, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। जो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल है ये कब हुआ? ये 1987 में हुआ। रियो कब हुआ? ये 1992 में हुआ। जो क्योटो है वो कब हुआ? 1997 में हुआ। तो यहाँ पर ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। ये आपका जो है सीक्वेंस है। 30 देखिए, which one of the following continent is largest in area. तो सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट कौन सा है? सबको पता है एशिया है। तो ऐसे इजी क्वेश्चन तो कभी गलत करने नहीं है, जो इजी है वो तो हमने सही करने, मगर मैक्सिमम क्वेश्चन यहाँ आप देख सकते हो डिफिकल्ट ही जो है पूछे गए हैं। अब इंग्लिश और हिंदी देखते हैं, इंग्लिश के भी जो है 10 क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। थोड़ा जल्दी जल्दी कराता हूँ। वैसे जो क्वेश्चन पेपर की पीडीएफ है मैंने डिस्क्रिप्शन में आपको दे रखी है, पहले खुद अटेम्प्ट करने थे, उसके बाद वीडियो में आंसर चेक करने थे कि कितने क्वेश्चन आपके ठीक हो रहे हैं। अगर गलत हो रहे हैं तो नेगेटिव मार्किंग भी साथ में करनी थी कि हाँ मेरे ये जो क्वेश्चन है गलत हो रहे हैं तो नेगेटिव मार्किंग भी साथ में आपकी होगी। 31 देखिए, Anubha is used dash in such an extreme weather. तो यहाँ पर क्या आएगा? टू वर्किंग, ठीक है, Anubha is used to working in such an extreme weather. ये सारे आंसर क्या है? ऑफिशियल आंसर की के अकॉर्डिंग है, मैं अपनी तरफ से नहीं बोल रहा, ये ऑफिशियल जो आंसर की आई थी उसके अकॉर्डिंग ही जो है सारे आंसर बोल रहा हूँ। 32 देखिए, चूज द करेक्ट सेंटेंस। अब यहाँ पर आपको चार स्टेटमेंट दे रखी है, आपको जो है बताना है कौन सी स्टेटमेंट यहाँ पर ठीक है। तो यहाँ पर जो आपका सेंटेंस ठीक है वो क्या है? Working for several days without a break is really tiring. ये वाली जो आपकी सेंटेंस है ये ठीक है। 33 देखिए, Tushar said to his students I have not seen you since last week. अब यहाँ पर आपको डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में बदलना है, तो आपका 33 का राइट आंसर क्या है? ऑप्शन डी है। Tushar told his student that he had not seen them since the previous week. Next देखते हैं, 34 क्या, choose the correct option to complete the dialogue. अभी डायलॉग आपको कंप्लीट करना है। सीमा सेड टू रोनी, तो सीमा ने रोनी को क्या कहा, I am happy that you got selected this time. फिर रोनी ने रिप्लाई में क्या कहा, had you not guided me I would have been impossible for me, it would have been impossible for me. तो ये वाली जो है पहला इसका राइट आंसर है। 35 देखिए, choose the correct option to fill in the blanks. तो रमन ने क्या कहा, did you see the play play yesterday. Sahil ने उसके रिप्लाई में क्या बोला, it was very staged very well, ठीक है, it was staged very well, यहाँ पर आपका ये आएगा well, the character appeared quite graceful. तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। 36 देखिए, choose the correct option to complete the statement. अब सब्स्टिट्यूट, अब सब्स्टिट्यूट तो सबको पता है, इजी क्वेश्चन है, जो इजी क्वेश्चन है मैंने बोला वो नहीं छोड़ने हैं, ठीक है, इजी गलत करोगे तो फिर काम नहीं चलेगा। सब्स्टिट्यूट क्या होता है, something that is used instead of something else. तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। तो इजी सा डाल रखे हैं, बीच बीच में एक दो इजी क्वेश्चन भी है। 37 देखिए, choose the correct option to fill in the blanks. अब यहाँ पर जो है आपको फिल इन the blank को कंप्लीट करना है। You are new to this campus, you need to dash the norms. तो यहाँ पर क्या आएगा, अक्वेंट योरसेल्फ विथ, ठीक है, you are new to this campus, you need to acquaint yourself with the norms. तो 37 का यहाँ पर अक्वेंट आएगा। अक्वेंट का क्या मतलब है, to make one aware of something, ठीक है, परिचित कराना किसी चीज़ के बारे में। तो you are new to this campus, you need to acquaint yourself with the norms. Next देखिए 38, you have offered two option so far, whether I want the former और dash I will decide it, ठीक है, यहाँ फिल इन the blanks करना है। You have offered two option so far, तो आपने जैसे दो ऑप्शन मुझे दिए, whether I want the former, मुझे पहला चाहिए और, और the letter, ठीक है, लेटर आएगा यहाँ पर, लेटर आएगा, I will decide it later, तो ऑप्शन बी इसका होना चाहिए, ठीक है। लेटर क्या हो गया, जैसे दो ऑप्शन है उसमें सेकंड वाला उसके लेटर यूज कर लेते हैं, ठीक है, बाद वाला, तो यहाँ पर 38 का ऑप्शन बी होगा। नेक्स्ट देखते हैं, ये भी ईजी है, इसको भी आप कर सकते थे। 39 देखिए, इंडिकेट the incorrect sentence. अब यहाँ पर जो है आपको इनकरेक्ट सेंटेंस बताना है। 39 का राइट आंसर क्या है, 39 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, ठीक है। The teacher with all his scholars have reached well in time, तो ये वाला जो आपका सेंटेंस है ये गलत है यहाँ पर, ठीक है। तो 39 का राइट आंसर ऑप्शन सी है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं 40, हिट द सीलिंग मीन्स. तो इडियम एंड फ्रेजेस का भी क्वेश्चन पूछा गया है, हिट द सीलिंग इसका मतलब क्या है, to be extremely angry, to find a correct solution, to exhaust all options, to be creative and original. To hit the ceiling इसका मतलब है टू बी एक्सट्रीमली एंग्री, ठीक है, बहुत ज़्यादा गुस्सा होना, टू हिट द सीलिंग यानी बहुत ज़्यादा जो है एंग्री, किसी चीज़ पे एंग्री और बहुत ज़्यादा एंग्री हो रखे हो, तो हिट द सीलिंग, तो इसके लिए ये वाला इडियम यूज किया जाता है। 40 का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अब जो है हिंदी के 10 क्वेश्चन है। गांधी जी की सादगी देखकर सभी हैरान रहे जाते थे, तो रेखांकित पद में संज्ञा का भेद बताइए। तो यहाँ पर आपको सादगी दे रखा है, इसका आपको भेद बता रहा है, संज्ञा का कौन सा भेद है, व्यक्तिवाचक है, जातिवाचक है, गुणवाचक है, भाववाचक है। तो गांधी जी की सादगी देखकर सभी हैरान रह जाते थे, तो कौन सा भाववाचक है, ठीक है। 41 का राइट आंसर ऑप्शन डी है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, इनमें से वह शब्द चुनिए जिसमें किसी उपसर्ग का प्रयोग नहीं हुआ। तो इनमें से आपको बताना है कौन से में जो है किसी भी उपसर्ग का प्रयोग नहीं हुआ, तो वो कौन सा है, समान है, समान में कोई भी उपसर्ग यूज नहीं हुआ है।
43 है, किन योद्धाओं ने युद्ध में वीरता दिखाई, रेखांकित पद में विशेषण का भेद बताइए। तो आपको यहाँ पर देखिए किन योद्धाओं ने युद्ध में वीरता दिखाई, कौन सा होगा, अनिश्चयवाचक होगा, संबंधवाचक होगा, संकेतवाचक या प्रश्नवाचक। तो पढ़ने से पता लग रहा है किन योद्धाओं ने, ठीक है, प्रश्नवाचक होगा यहाँ पर। तो किन योद्धाओं ने युद्ध में वीरता दिखाई, तो किन क्या हो गया यहाँ पर, प्रश्नवाचक, ठीक है, प्रश्नवाचक सर्वनामी। 44 क्या क्या है, सरकार गरीबों को मुफ्त अन्न दे रही है, इस वाक्य में प्रयुक्त को प्रसर्ग का कारक क्या है। तो आपको यहाँ पर देखिए सरकार गरीबों को मुफ्त में अन्न दे रही है, तो को क्या हो गया, कर्म हो गया, संप्रदान हो गया, संबंध हो गया, अधिकरण, तो संप्रदान हो गया, ठीक है, कारक पूछा जा रहा है तो संप्रदान होगा। 44 का राइट आंसर ऑप्शन बी है। 45 देखिए, जिसे भी देखता हूँ वही व्यस्त है, तो इस वाक्य में प्रयुक्त सर्वनाम के भेद का उचित विकल्प चुनिए। तो यहाँ देखिए क्या लिखा है, जिसे भी देखता हूँ वही व्यस्त है, तो कौन सा होगा, निजवाचक, निश्चयवाचक, संबंधवाचक या संकेत, तो संबंधवाचक होगा, ठीक है, जिससे भी देखता हूँ वही व्यस्त है, तो यहाँ संबंधवाचक होगा आपका। 45 राइट आंसर ऑप्शन सी है। 46 देखा है, परिनिंदा समस्त पद किसका उदाहरण है, तो किसका उदाहरण है, अपदान तत्पुरुष, संबंध तत्पुरुष, कर्म तत्पुरुष, अधिकरण तत्पुरुष का। 46 का राइट आंसर जो है वो है संबंध तत्पुरुष का। परिनिंदा किसका जो है ये उदाहरण है, संबंध तत्पुरुष का। 46 का राइट आंसर ऑप्शन बी है। नेक्स्ट देखते हैं 47, अगर वर्षा होती तो फसल अच्छी होती, अर्थ की दृष्टि से वाक्य भेद बताइए। तो ये क्या होगा, इच्छावाचक हो गया, विधानवाचक, भाववाचक। तो यहाँ पर इच्छावाचक हो गया, संकेतवाचक, इसका होगा संकेतवाचक। अगर वर्षा होती तो फसल अच्छी होती, तो ये क्या हो गया, संकेतवाचक होगा यहाँ पर। 47 का राइट आंसर ऑप्शन बी है, कौन सा भेद है, संकेतवाचक। अगर वर्षा होती है तो फसल अच्छी होगी, तो 47 का राइट आंसर ऑप्शन डी है। 48 देखिए, चरण धरत चिंता करत चितवन चारों ओर, स्वरन को खोजन फिरत कवि व्यभिचारी चोर। तो ये आपकी जो पंक्ति देखिए आपको बताना है कौन सा अलंकार है। तो काफी जो है टफ क्वेश्चन पूछे गए हैं, रूपक है, उत्प्रोष्ठ है, श्लेष है, यमक है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी श्लेष होगा। 48 का राइट आंसर ऑप्शन सी है। तो हिंदी भी काफी ज्यादा जो है अच्छे लेवल की पूछी गई है, ऐसे नहीं कि आप नॉर्मल तैयारी से इन क्वेश्चनों को कर सकते हो। 49 देखिए, निम्न में से शुद्ध शब्द जो है आपको बताना है। तो यहाँ पर देखिए अनुग्रहित लिखा है, तो अनुग्रहित की सही स्पेलिंग बतानी है, ठीक है। चारों जो है अनुग्रहित लिखे हैं, मतलब सही स्पेलिंग इनमें से एक है। 49 का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन सी है, ठीक है। अनुग्रहित की सही स्पेलिंग ये होती है। 47 का राइट आंसर ऑप्शन सी है। चलिए 50 देखते हैं, सुबह का चिराग होना मुहावरे का अर्थ। अब यहाँ मुहावरा पूछा है, सुबह का चिराग होना, इसका मतलब क्या है, सूर्योदय होना, सुबह तक जलने वाला चिराग, सुबह सुबह चिराग जलना या मर जाना, तो मर जाना होगा, ठीक है। इस मुहावरे का अर्थ है मर जाना, सुबह का चिराग होना यानी मर जाना। 50 का राइट आंसर ऑप्शन डी है। तो आप देख सकते हैं काफी जो है अच्छे लेवल के जो है क्वेश्चन पूछे गए हैं HPPSC Paper-1 में, और यहाँ पर आपको क्वालिफाई करना है, यानी पास परसेंटेज लेनी है 35%। ऐसा नहीं कि टॉप मारना है कि हाँ सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करके आ जाओ, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग भी है। ऐसे नहीं सारे करने, जो आते हैं वो करने, और अगर वो करके भी आपके पासिंग नहीं आ रहे तब थोड़ा आगे जाके तुक्का लगा सकते हो। पर तुक्का लगाने का भी तरीका होता है, मैंने कई बार जो है वीडियो में आपको बताया।
उसके लिए नॉलेज होनी चाहिए, तभी जो है तुक्के भी ठीक बैठते हैं कि आप एलिमिनेशन मेथड यूज़ करो, आपको पता है ये तो हो ही नहीं सकता, ये ऑप्शन हो ही नहीं सकता, तो ये इन दोनों में से एक जो है हो सकता है। तो वैसे वैसे मेथड से आपको करना है। तो ये सारा आपका जो है पेपर था, इस पेपर की पीडीएफ मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दी थी। आप जो है कमेंट करके बता सकते हैं कि कैसा लेवल है, क्या इजी लेवल लगा आपको? मुझे तो बिल्कुल भी नहीं लगा, अगर आपको लगा हो तो शायद आपकी तैयारी बहुत ही ज़्यादा अच्छी हो सकती है, बाकी ईजी नहीं था एग्जाम। अगर किसी ने भी स्टडी मटेरियल लेना होगा तो इस नंबर पे WhatsApp कर सकता है seven zero one eight one eight six five six one पे, या फिर नीचे हमारे ऐप का लिंक दे रखा है, वहाँ पर मैंने HPPSC Paper-1 से रिकॉर्डेड कोर्स बना रखा है, वहाँ पर आपको वीडियो लेक्चर मिल जाएंगे, स्टडी मटेरियल, टेस्ट सीरीज सब कुछ मिल जाएगा। तो नीचे हमारे ऐप का लिंक भी है। अगर सिर्फ टेस्ट सीरीज लेनी होगी तो टेस्ट सीरीज का भी अलग से जो है कोर्स बना रखा है, उसमें 20 जो है फुल लेंथ Mock Test है, आगे शायद मैं और भी जो है ऐड कर सकता हूँ। तो इस वीडियो को इतने रखते हैं। अगर वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कर देना, नहीं पसंद आई होगी तो डिसलाइक कर देना। बाकी आपसे अगली क्लास में मिलूंगा, तब तक के लिए शब्बा खैर, thank you.